हेलो दोस्तों मेरा नाम है विशेई इश्गोयल और आप देखे है मेरा चैनलज बीवर्ड तो आपका बहुत बहुत सब्सक्राइब तो दोस्तों भी इतने दिनों से स्टूडियो में वीडियो शुट हो रही थी तो अभी मैंने सोचा कि जो हम स्टूडियो से बहार चलते हैं एक मौल में और देखते हैं कि आप हम क्या स्थीख सकते हैं तो आप आज हम काफी चीज़े देखेंगे और जानेगे कि उनको इंग इंग्लिश में बताना है हिंदी में नहीं नहीं बता तो आये जानते हैं को इंग्लिश में क्या कहते हैं और भाई विवश चल मुझे ये बता कि सूजी को इंग्लिश में क्या कहते हैं सूजी को इंग्लिश में सेमोलीना कहते हैं अरे वाह तुझे तो यह आता है अच्छ तो चलो दूस्टों का आपने ये तो जान लिया कि इडली नान पपड़े किस चीज के बने होते हैं तो इनको बनाना है तो कुछ मसाले तो डालने पड़ेगा न इसमें और ये ऐसे कुछ मसाले तो किछन इंग्रिडियन इसमें जानती कि इंग्लिश में क्या कहते हैं जब इब मर्श तो में पता है ये क्या चीज है ये तो काली मिर्च है और इसे इंग्लिश में ब्लाक पेपर कहते हैं अच्छा ये क्या चीज है? ये तो अजवैन है और इस इंग्लिश में ट्रैकेस्पेरमा मम्मी कहते हैं अब ये बता कि ये क्या चीज है? ये ये तो लॉंग है और इस इंग्लिश में क्लोव कहते हैं चल अब ये बता दे कि ये क्या चीज है? ये ये तो दालचीनी है और इस इंग्लिश में सिनेमन कहते है और ये क्या है ये तो दाना में थी है और इस इंग्लिश में फेन्यू ग्रीक कहते है चल ये बता ये क्या चीज है ये तो जीरा है और इस इंग्लिश में क्यूमिन कहते है अब ये भी बता दे कि ये क्या चीज है ये तो राई है और इसे इंग्लिश में mustard seed कहते है तब तेरे लिए आखरी सवाल कि ये क्या है ये ये तो तेल है पर इस इंग्लिश में sesame कहते है तो चलो दोस्तों मसालों की भी प्रात हो गई लेकिन बिना सबजियों के कोई डिश पूरी होती है नहीं बिना सबजियों के तो कुछ भी पूरा नहीं होता इसे बहुत सारी सबजियों को देखते है इंग्लिश में क्या कहते है भया पत्ता गुबी को इंग्लिश में क्या कहते है इंग्लिश में पता गुबी को कैबेज कहते हैं और बैंगन को इंग्लिश में क्या कहते हैं ब्रिंजल कहते हैं और अब खीरे को इंग्लिश में क्या कहते हैं खीरे को तो क्योकुंबर कहते हैं और अब यह भी बता तो बिंडी को क्या कहते हैं इसे Indian round gourd क्याते हैं, या फिर generally tinda'iem क्याते हैं और करेली को क्या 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 है? इसको bitter gourd क्याते हैं, तो दो तो दोस्तों, ये हैझे है चुकंदर और इसे इंगलिश में beet root क्याते हैं जिसके बाद मेरे पास है ये अदरक और अधरक को इंग्लिश में जिंजर कहते है ठीक है इसके बाद यहाँ पे है शकरकंद और शकरकंद को इंग्लिश में स्वीट पोटैटो कहते है और अब आखरी में है यह नीम्बू और नीम्बू को इंग्लिश में लेमन कहते है यह फूल को भी और इसे इंग्लिश में पॉंपकिन कहते हैं यह गोल्ड घीया है और इसे इंग्लिश में राउंड बॉटल गॉट कहते हैं और यह यह तो भुट्टा है और इसे इंग्लिश में कौन कहते हैं यह गाजर है और इसे इंग्लिश में कैरट कहते हैं यह आलू है और इसे इंग्लिश में पोटैटो कहते प्याज और इसे इंग्लिश में अन्ययन कहते हैं और यह टमाटर है और इसे इंग्लिश में टमाटो कहते हैं तह दोस्तो आपने सूजी मैंदर मेशन जान लिया मसाले जान लिया, सबजी या जान लिया लेकिन हलदी मैने लिया लिए आपको किस की च्छी जरूरत है ळिकली है तो आई अब कुछ फूर्मोट को देखते हैं इंगलिश में क्या कहते है दोस्तो यह मेरे पास है मोसंबी वैसे तो इंसको कुई ओरिजनल नाप नहीए, पर इसे श्वीट लाइम या स्वीट लमन कहे देते हैं अगे बढ़ते हैं इसके बाद यह संत्रा जो मोसंबी जैसा ही देखता है तो इस इंग्लिश में औरेंज कहते हैं बनाना कहते हैं यह पपीता है और इसी इंगलिश में पपाया कहते है यह सर्दा है और इसी इंगलिश में सनमेलन कहते है यह तर्बूज है और इसी इंगलिश में वाटरमेलन कहते है और यह यह तो नारियल है और इसी इंगलिश में कोकॉनट कहते है तो दोस्तों आपके फूरे हो गए तो वेजटेबल देख लिया है और कोई सी चीटिंग करने के पकोड़े ओकोड़े नानवान सब आपका पूरा हो चुका है सो यही था हमारे मॉल की सीरीज में जहां में बाहर जाके देखा क्या है हमें सीखने को मिलता है आपको यह कैसा लगा जो स्टूडियो से भाहर जाके शूटिंग है आपको कैसा लगा मजा आया क्या अगर आपको इस ताइप की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर पर देना मुझे नीचे कमेंट्स में बिल बता जरूर देना अपने दोसें के साथ शियर करतो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाते हैं मैं मुलता है अपने अगली वीडियो में तब तक यह टाटा वाय मैं थैंक यू